वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे यहाँ से सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन में ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें मेरे द्वारा अपलोड किए गए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो लर्नर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है जो भी वीडियोस मैं आप लोगों को अपलोड करके दे रहा हूँ आप लोग उसको देख रहे होंगे और उससे आ, ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को डेफिनेटली जो भी कॉन्सेप्ट मैं पढ़ा रहा हूँ यहाँ पे वो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। और इसी उम्मीद के साथ आइए आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक भी स्टार्ट कर रहे हैं, जो कि है how to measure an angle by using protractor and how to draw an angle by using protractor. यहाँ पे protractor मीन्स D है बच्चों, आप लोगों ने, आप लोगों सबके पास आपके ज्योमेट्री बॉक्स में D पक्का रहा होगा और है भी, तो उसका यूज़ करके हम एंगल को मेज़र करना और ड्रॉ करना सीखेंगे। और साथ ही मैं ये भी बता दूं आप लोगों को कि ये जो कॉन्सेप्ट है ये क्लास थ्री से स्टार्ट हो जाता है। मेनली क्लास थ्री से बच्चों को ये कॉन्सेप्ट पढ़ाया जाने लग जाता है। तो और बाकी ऊपर क्लास में तो देखिए अपर क्लासेस तक एंगल तो हर बार आता ही है, ड्रॉ भी करना होता है, तो जिसका बेसिक क्लियर नहीं है वो लोग भी इसे समझ सकते हैं, जिनको अभी भी प्रॉब्लम आती है इस तरह की। और बाकी तो आप लोग वैसे नॉर्मली ये एट्थ क्लास तक यूज़ होता है ये कॉन्सेप्ट। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए हम इसमें ये जानेंगे कि एक्चुअली में एंगल जो है ना वो एंगल होता क्या है, ठीक है। हमें एंगल की प्रॉपर मतलब एक तरीके से जो इसकी डेफिनेशन है वो हमें पता होना चाहिए और उसके हिसाब से तभी हम चीज़ों को डिफाइन कर पाएंगे। तो बच्चों जो एंगल होता है, एंगल एक तरीके से एंगल फॉर्म कैसे होता है, एंगल कोई भी एंगल जो फॉर्म होता है उसमें अगर कोई भी दो लाइंस, ठीक है, any two lines when share an end point, means अगर कोई भी दो लाइन है जो जिनके एंड पॉइंट मतलब शेयर किए जा रहे हैं, मतलब वो दोनों जो लाइन है वो दोनों अपना एंड पॉइंट जो है ना वो शेयर कर रहे हैं, ठीक है। या फिर हम कह सकते हैं कि उनमें जो दो लाइन है उनमें हम कह सकते हैं कि वन कॉमन पॉइंट है, वन कॉमन पॉइंट। अब देखिए जब मैं आपको एग्जांपल दिखाऊंगा तो ज़्यादा क्लियर होगा।
ये देखिए, अगर मान लीजिए मैं एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ और मैंने एक लाइन ये ड्रॉ करी है, तो आप मुझे ये बताइए इन दोनों लाइंस के अगर हम ध्यान से देखें तो इस वाले लाइन का ये जो लाइन है इसका common point, sorry end point एक ये है और एक ये है, ये दोनों इसके एंड पॉइंट है। और इसी तरह से इस जो नीचे ये लाइन है इसमें भी एक ये एंड पॉइंट है और एक ये एंड पॉइंट है, है ना। बट क्या एक बात बताइए, क्या ये दोनों लाइनें अपने एंड पॉइंट को शेयर कर रही हैं क्या? इस ये जो लाइन है ये वाली, इस लाइन के अपने दो एंड पॉइंट हैं और इस लाइन के अपने दो एंड पॉइंट हैं, ये दोनों ही कोई ऐसा शेयर नहीं कर रही है एक दूसरे से। लेकिन अगर इन्हीं दोनों लाइनों को अगर हम ध्यान से देखें और इन दोनों लाइनों को हम थोड़ा सा और पास ले आते हैं तो आप ध्यान से देखेंगे तो आपको क्या दिखेगा कि ये जो दोनों लाइनें हैं ये कहीं ना कहीं देखिए, अब यहाँ पर इस इन दोनों लाइनों की अगर हम बात इस लाइन की करें तो इस लाइन का जो एंड पॉइंट है वो देखिए, इसका एक एंड पॉइंट ये है और एक एंड पॉइंट ये है, और दूसरे वाली लाइन का एक एंड पॉइंट ये है और एक एंड पॉइंट अगेन यही है। तो आप ध्यान से देखिए इस, इस वाले नीचे वाले फिगर में ये जो दोनों लाइन्स हैं ये कहीं ना कहीं अपने इस एंड पॉइंट को शेयर कर रही है। इनमें से एक जो है ना एंड पॉइंट वो कॉमन है, हम कह सकते हैं कि ये जो एंड पॉइंट है एक तरीके से क्या है, कॉमन भी है। तो इस तरह से हमारी जो एंगल है, हमारा जो एंगल है, एंगल का डेफिनेशन हम लोग यहाँ पे जो एंगल का डेफिनेशन है उसको हम लिख सकते हैं। तो हम कह सकते हैं यहाँ पे कि एंगल क्या है, a figure which is formed by two lines by sharing a common end point. तो आप लोगों को डेफिनेटली अब एंगल समझ में आ रहा होगा। एंगल तभी फॉर्म्ड होगा जब किसी दो लाइन में कोई उनका एक कॉमन एंड पॉइंट हो। अब देखिए यहाँ पे दोनों भी अगर दोनों एंड पॉइंट कॉमन हो जाएंगे तो भी वो एंगल नहीं बन सकता। आप ध्यान से देखिए, अगर मैं दो लाइन्स मान लीजिए मैं ये एक लाइन लेता हूँ, ठीक है, और एक और मैं दूसरी लाइन लेता हूँ यहाँ पर, सपोज मैंने एक और दूसरी लाइन ले ली, तो अब देखिए यहाँ पे कोई एम, अ, कोई भी एंगल नहीं बनेगा क्योंकि दोनों के ही एंड पॉइंट एक तरीके से कॉमन है। हमें क्लियर ये चीज़ दिख रही है इसमें। तो हमें इस तरह से एंगल समझ में आ, समझ में आ गया। अब हम आगे चलते हैं और अब हम देखेंगे कि हम एक एंगल को मेज़र कैसे करते हैं या फिर एक एंगल को ड्रॉ कैसे करते हैं बाय यूजिंग D. उसके बाद भी मैं आपको कुछ बेसिक जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर करूंगा, जो कि हमेशा डाउट बना रहता है बच्चों के मन में, उन और उनको ये चीज़ बहुत बाद में समझ में आती है जब वो बहुत ज़्यादा हायर क्लासेस में चले जाते हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको ये सब अभी से ही समझा सकूं।
देखिए बच्चों, मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए एक D भी अरेंज किया है। इसे नॉर्मली protractor बोला जाता है, बट आम भाषा में हम इसे D बोलते हैं। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि हम एंगल को मेज़र कैसे करते हैं। अब आप इसको ध्यान से समझिए कि मान लीजिए हमारे पास कोई एंगल दिया हुआ है, सपोज देखिए सपोज हमारे पास ये एंगल दिया हुआ है, ठीक है। तो अब मैं इस एंगल को मेज़र करना चाहता हूँ। तो इसको मेज़र करने के लिए देखिए हमें क्या करना पड़ेगा। ये आपके पास D है, आप इस D को ध्यान से देखिएगा कि इस D में यहाँ पर नीचे आपके पास भी जो D होगा उसमें भी यही सब होगा। आप ध्यान से देखिए अपने D में कि ये जो D है, D के नीचे यहाँ पर एक लाइन आपको दिख रही है। ये देखिए यहाँ पर ये एक लाइन दिख रही है आपको, ये वाली लाइन। मैं आपको एक बार और दिखाता हूँ। ये देखिए ये वाली लाइन, ये दिख रही है आपको ये लाइन। ध्यान दीजिएगा, ये जो लाइन है ना, हमें इस लाइन पे ध्यान देना है, ठीक है। और एक तो D जो आपका एंड होता है ये वो वाली लाइन होती है, हमें इस पे नहीं देखना, हमें सिर्फ ये D के अंदर एक सीधी लाइन होगी बिल्कुल, ठीक है, हमें उस लाइन पे ध्यान देना है। और आपको यहाँ पर अपने D में एक ऐसे सीधी लाइन दिख रही है, वो देख रहे हैं आप, यहाँ पर भी है और आपके भी D में होगा, ये लाइन आपको दिख रही होगी वहाँ पे, ठीक है। तो इन दोनों लाइनों में आप साफ-साफ देख पाएंगे कि यहाँ पर एक कॉमन पॉइंट है। ये देखिए, ये, ये वाला जो पॉइंट है, हम यहाँ की बात कर रहे हैं, इस जगह की, ठीक है। आप सभी को ये पॉइंट अच्छे से दिख रहा होगा, मैं इस पॉइंट की बात कर रहा हूँ, ये आपको दिखाई दे रहा है सभी को। आप इस पॉइंट को ध्यान से देखिए, ठीक है। हमें इसी पॉइंट का और इस लाइन की हेल्प से हम D से एंगल को मेज़र कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए कैसे, मान लीजिए मैं इसको यहाँ से शिफ्ट कर रहा हूँ इस D को, मुझे ये एंगल मेज़र करना है तो मुझे इस D को यहाँ पे लाना पड़ेगा। अब देखिए बच्चों, आप कुछ डाउट नहीं रखिए मन में, ये जो D है ना, D के साइज से कोई लेना देना नहीं है हमें। D बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, ऐसा नहीं है कि मैं चाहूँ तो इस D को अगर मैं छोटा करके भी इसका एंगल मेज़र करूँगा, ठीक है, तब भी सेम ही आएगा, और D को बड़ा करूँगा तो भी एंगल सेम ही आएगा। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका D बड़ा है या छोटा है, या एंगल बड़ा है या एंगल छोटा है, क्योंकि एंगल बड़ा या छोटा होना एक अलग चीज़ है, मैं आपको वो भी समझाऊंगा अभी थोड़ी देर में, ठीक है। अभी सबसे पहले हम इसको देखते हैं। अब देखिए मैं इस D को क्या करूँगा, यहाँ पर लाके मैं इस D को ये आ, हमारा जो ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला, ये देखिए ये जो पॉइंट है, हम इस पॉइंट की बात कर रहे हैं। यहाँ पर हमें जो मैंने D का कॉमन पॉइंट बनाया था, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये दोनों हमें मिलाना है, ठीक है। तो अभी देखिए हम इसको वहाँ पर ले जाएंगे।
ये देखिए बच्चों, ये मैंने इस पॉइंट को मिलाया, ठीक है। लेकिन अभी भी आप ध्यान से देखिए कि ये जो लाइन है ना हमारी, ये जो एंगल वाली लाइन है, एंगल वाली लाइन हमारी ये वाली लाइन है, आप सबको दिख रहा होगा, ये जो लाइन है हमारी ये एंगल वाली लाइन है, ठीक है। तो हमें इस लाइन का ध्यान रखना है। और देखिए ये जो D का जो सबसे नीचे वाला लाइन जो मैंने आपको बताया था वो ये वाली लाइन है, है ना। तो हमें ध्यान देना है कि ये जो लाइन है वो इस लाइन के एकदम कोइंसाइड कर जाए, मतलब ये एक दूसरे के ऊपर आ जाए। ये देखिए ये मैं ले जा रहा हूँ और ये मैंने इसको कोइंसाइड कर दिया, दिख रहा है आप सभी को, ठीक है। और देखिए ये पॉइंट अभी फिर दोबारा पॉइंट इधर और इधर हो गया, ये देख रहे हैं आप, ये कॉमन पॉइंट। तो हमें क्या करना है, हमें इस पॉइंट को इसके ऊपर रख के और इसको यहाँ पर एकदम एग्जैक्टली ला के और छोड़ना है, ठीक है। तो अभी आप देख रहे होंगे यहाँ पे कि हमारा जो एंगल है वो एक तरीके से देखिए। अच्छा, अब आप लोग यहाँ पर ये भी ध्यान रखेंगे कि आपने एंगल इधर से मेज़र करना शुरू किया है तो आप इसमें देख रहे होंगे दो रो चल रहा है, एक ऊपर का ये रो चल रहा है और एक ये रो चल रहा है। तो जब भी हम राइट हैंड साइड से मेज़र करते हैं तो हम इधर से जीरो से मान के चलेंगे। तो जीरो आप देख रहे हैं, जीरो इधर ऊपर वाली लाइन में, ये वाली लाइन में, ठीक है, ये जो लाइन है हमारी जीरो की है। और जब हम उधर लेफ्ट से, लेफ्ट से मेज़र करते हैं तो हम नीचे वाले लाइन में लेते हैं। ये बहुत छोटा एग्जाम्पल है, मैं नेक्स्ट वाला जो लूँगा उसमें मैं आपको दूसरा वाला एग्जाम्पल लेके दिखा दूँगा। अब आप देखिए ध्यान से, मैंने ये एंगल को रखा तो आप ध्यान से देखेंगे, ये देखिए ये, ये जो लाइन है वो ये वाली लाइन हमारी जा रही है, ये वाली लाइन, ये आप डॉट देख रहे होंगे इसमें, ये जो लाइन है ये हमारा एंगल है। अब आप ध्यान से देखिए यहाँ पर तो 50 है, है ना बच्चों, तो ये 50 के बाद इस, माफ़ी चाहूँगा इंटरप्शन के लिए, तो मैं आपको बता रहा था कि ये जो हमारा लाइन है ये वाला, ये देखिए ये 50 की लाइन है, ये जो हमारी सीधी लाइन आ रही है ये हमारी 50 की लाइन है, ये वाली लाइन आप देखिए ध्यान से, ये 50 पे जा रहा है, ये देखिए 50 लिखा हुआ है ना यहाँ पे, ठीक है। लेकिन हमारा जो एंगल का जो आर्म्स है, इसको हम आर्म्स बोलते हैं, ये जो दो, ये जो एंगल है इसके दो आर्म्स होते हैं। देखिए किसी भी एंगल के दो आर्म्स होते हैं, देखिए ये एक इसका, ये एक ये आर्म्स है, एक ये आर्म्स है, ठीक है। तो हमने एक आर्म्स को तो फिक्स रखना है जो कि हमने रख रखा है नीचे वाली लाइन पे, ठीक है। और दूसरा जो एंगल का जो आर्म्स है वो देखिए 50 से थोड़ा सा ऊपर आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, हम इस लाइन की बिल्कुल सीध में जाएँगे, एकदम ऐसे सीध में चेक करेंगे, ठीक है। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये हमारा, ये हमारा यहाँ पर ख़त्म हो रहा है, ये 50, तो 50 के बाद 51, ये देखिए ये, ये हम इसको काउंट करेंगे, ये 51 है और ये 52 है, ठीक है। तो ये जो हमारा एंगल है ये 52 डिग्री का है, ठीक है बच्चों। अभी देखिए मैं आपको एक एग्जाम्पल और लेके बताता हूँ, ठीक है। अब हम, अब हम मान लीजिए एंगल को हम इधर से लेते हैं, देखिए बच्चों, ये हमारा एंगल है। अब देखिए मैंने अब इस बार जो एंगल लिया है वो राइट हैंड राइट की तरफ से लिया है, और इसको कोई ऐसा नहीं है बच्चों, आप कहीं से भी लें वो आपको पता चल जाएगा। जब आपका एंगल लेफ्ट से खुल रहा हो तो आप नीचे वाली रो में लोगे लेंगे, अगर आपका एंगल राइट से खुल रहा हो तो आप ऊपर वाले। ध्यान से देखिए जो आपका एंगल है ये लेफ्ट से खुल रहा है। अब देखिए एक बार, ये आपका एंगल जो है, ये देखिए मेरे हाथ को बच्चों, ये देखिए ये जो ये जो हमारा एंगल है ये एक तरीके से आ, मैं आपको उल्टा दिखा रहा हूँ क्योंकि आपके पास मेरी ये मेरे फ्रंट कैमरे से हो रहा है तो ये आपको उल्टा दिखेगा, ठीक है। तो अभी आप ध्यान से देखिए, ये जो है ये ये आपका जो एंगल है ये राइट से खुल रहा है। ये जो एंगल खुल रहा है, मान लीजिए दो आर्म्स है, ये इनका कॉमन पॉइंट है, ये राइट से खुल रहा है, ठीक है। और अगर हम इसको लेफ्ट से खोलेंगे, ये देखिए ये ये हमारा जो एंगल है ये ये हमारा ये इस तरफ से अगर इधर से खुल रहा है तो ये जो एंगल है एक तरीके से लेफ्ट से खुल रहा है, ठीक है। तो मैंने जो एग्जाम्पल लिया है अभी यहाँ पे वो देखिए ध्यान से, वो लेफ्ट से खुलने वाला एंगल का है। तो यहाँ पर हम नीचे से लेंगे। अब देखिए फिर हम वही करेंगे, यहाँ पर एंगल को हम लाएंगे, ये D को लाएंगे और D को हम इसके हिसाब से नीचे वाली लाइन के हिसाब से सेट करेंगे। ये देखिए बच्चों, ये देखिए पहले मैंने इसका एंगल सेट कर दिया, ये जो बीच वाला पॉइंट है जो कॉमन पॉइंट है। अब हम इस लाइन को उस लाइन की सीध में भी लाएंगे। ये देखिए बच्चों, ये लाइन को सीध में लाया मैंने, लेकिन अभी मेरा ये जो एंगल है ये ये पॉइंट जो है वो कॉमन वाला थोड़ा सा बिगड़ गया है। मैं इसको भी इसकी जगह पे ले आता हूँ, ठीक है। अभी देखिए ये बच्चों थोड़ा सा ये टैबलेट पे करना मुश्किल है, बाकी आप इसको अपने जब कॉपी पे करेंगे तो ये बहुत आसान है। यहाँ पे थोड़ा सा टेक्नोलॉजी का थोड़ा सा मैं यूज़ कर रहा हूँ तो उसकी वजह से थोड़ी परेशानी आ रही है, बट आप ध्यान से देखिए मैंने इसको मिला दिया है और मिलाने के बाद एक मिनट बच्चों, ये देखिए तो बच्चों अगर हम इसमें ध्यान से देखें, अभी हमें क्योंकि ये एंगल हमारा लेफ्ट से खुल रहा है तो हम नीचे वाली साइड से लेंगे। ये देखिए ज़ीरो टेन ट्वेंटी है ना। तो ये देखिए आप यहाँ पे ये फिफ्टी से ठीक पहले जा रहा है इस बार, जो कि है फिफ्टी के बाद फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन के बाद फोर्टी एट। तो ये हमारा फोर्टी एट डिग्री का ये एंगल हो गया। अब बच्चों देखिए एंगल में कोई कंफ्यूजन नहीं है, आप किसी भी एंगल को किधर से भी मेज़र कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये लेफ्ट से खुलेगा तो ही नीचे वाले रो से लेना है। आप ध्यान से देखिए, मैं आपको इसी एंगल को ऊपर वाले से भी मेज़र करके दिखा सकता हूँ। ठीक है, आप देखिए ध्यान से, इसमें करना कुछ नहीं है बच्चों, आपको ये D की पोजीशनिंग पे डिपेंड करता है। अगर मान लीजिए हमने D को इधर से लेना है, हम ऐसे D को रख लेते हैं और देखिए बच्चों हम D को, हम इस वाली लाइन को इस बार बेस मान के चलते हैं। आपका एंगल सेम ही आएगा, चाहे आप किसी को भी बेस मानिए। ये देखिए बच्चों मैं इसको एक बार मिला देता हूँ इस लाइन को। ये देखिए बच्चों, तो अब मैंने जैसे इसको मिला दिया, ये देखिए ये हमारा मिल गया। अब आप ध्यान से देखिए, अब आपकी ये पोजीशनिंग वही आ गई है बच्चों। अब की बार अब हमें फिर ऊपर वाली रो से देखना पड़ेगा। ठीक है, आप देखिए ध्यान से, ये देखिए ये 50 पे आ रहा है, ये लाइन रही है आपकी। हम जिस लाइन को फिक्स कर देंगे उसको नहीं देखेंगे, हम दूसरे वाले आर्म्स को देखेंगे। ठीक है, आप देखिए ये, ये जो है हमारा 50 और 50 से पहले 49 ये वाला पॉइंट जो है, और फिर उसके बाद ये हमारा 48 डिग्री। तो आप देख रहे हैं बच्चों ये सब कुछ सेम आ रहा है, है ना। तो एंगल कभी भी नहीं बदलता बच्चों। अच्छा, अब आप दूसरा एक और बात समझ लीजिए कि ये एंगल ज़रूरी नहीं है हमारा ऐसे हो या ऐसे। एक फिगर में आप बड़ी क्लासेस में जाएंगे कहीं से भी तो आपको ऐसा नहीं है कि इसी तरह से एंगल प्रोवाइड किया जाएगा, आपको ये उल्टा सीधा कैसे भी कहीं भी हो सकता है। तो आपको एंगल मेज़र करना चाहिए। जैसे देखिए मैं ये एक लाइन ले रहा हूँ, ठीक है, और इधर मैंने ये दूसरी लाइन ली है बच्चों। अब मुझे इस एंगल को मेज़र करना है। अगेन हम वही करेंगे, हम किसी भी एक आर्म को ले, ले लेंगे, बस हमें ये ध्यान रखना है कि अगर उस आर्म्स के रिस्पेक्ट में वो हमारा लेफ्ट से खुल रहा हो तो हम नीचे वाली रो को लेंगे, अगर राइट से खुल रहा हो तो ऊपर वाली रो को लेंगे। अब देखिए जैसे मान लीजिए मैंने इधर में इस रो को फिक्स किया, ठीक है, तो अब आप देखिए ध्यान से, बच्चों ये वीडियो ज़रूर लंबी हो जाएगी क्योंकि मैं ये फिक्स कर रहा हूँ, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि भाई ये कैसे करना है हमें, इसलिए मैं बार-बार वीडियो कट नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, ताकि आप लोगों को पूरा पता चले कि हमें इसको कैसे देखना है। नहीं तो फिर मैं अगर वीडियो कट करके इसको मैं ठीक करके आपको डायरेक्ट दिखाऊंगा तो आप लोगों को पता नहीं चलेगा। थोड़ा सा टेक्नोलॉजिकल प्रॉब्लम की वजह से थोड़ा सा टाइम लग रहा है, बट ये हो जाएगा। अब देखिए बच्चों, मैंने इस एंगल को फिक्स कर लिया यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए मैंने इस वाले आर्म्स को फिक्स किया है, ये वाला जो आर्म्स है हमारा, ये वाला हमने इसको फिक्स किया है और ये पॉइंट हमारा ये रहा कॉमन वाला। तो अब हम दूसरे आर्म्स को चेक करेंगे कि वो कहाँ जा रहा है, ठीक है। आप देखिए ध्यान से बच्चों, ये हमारा आर्म ये रहा, ठीक है। और आप ध्यान से देखिए ये आपका इधर से, क्योंकि देखिए अगर हम इसके अकॉर्डिंग देखें तो हमारा जो एंगल है, ये देखिए बच्चों, ये, ये हमारा जो एंगल है वो ऐसे खुल रहा है इधर से, है ना, ये है ना, इस तरह से खुल रहा है, ठीक है। तो आप अगर ध्यान से देखेंगे अगेन, अगर हम इसको जीरो मानेंगे तो जीरो, हमें जीरो इस आर्म्स को लेना, देखिए दू-, आप ऐसे भी इसको समझ सकते हैं, हमने इस आर्म को जीरो लिया है ना, तो आप देखिए यहाँ पे इधर वन एट्टी है, इधर जीरो है, तो आप जीरो से लेंगे इसको, है ना। तो आप जीरो से लेंगे, ऑटोमेटिकली आपको रो पता चल जाएगी, ऊपर वाली रो में हमें चलना है। और आप ध्यान से देखिए ये हमारा फिफ्टी हो गया, ये हमारा हाफ में फिफ्टी फाइव हो गया, और फिफ्टी फाइव के ठीक बाद हमारा ये जो है ये फिफ्टी सिक्स डिग्री है, ठीक है बच्चों। तो इस तरह से आप एंगल को मेज़र कर सकते हैं कहीं भी किसी भी उसमें, ठीक है। अच्छा बच्चों एक बात और ध्यान रखिए, ये एंगल ज़रूरी नहीं है कि ये एंड पॉइंट से ही बनाओ। अगर मान लीजिए कोई दो रो है, ये देखिए मान लीजिए एक लाइन है और इधर एक, एक और लाइन है, ठीक है। अब मान लीजिए, या मैं इसको थोड़ा सा और बदल देता हूँ, मान लीजिए ये इस तरह से है, ठीक है। अब आप इसमें ध्यान से देखिए बच्चों, एंगल बहुत सारे बन रहे हैं। ये, ये एक एंगल हमारा यहाँ पे बन रहा है, ये वाला, ये देखिए एक एंगल हमारा ये बन रहा है बच्चों, एक एंगल हमारा ये वाला बन रहा है, एक एंगल हमारा ये बन रहा है, और एक एंगल जो है वो हमारा ये बन रहा है, ये सॉरी ये वाला एंगल बन रहा है, ठीक है। तो हम ये एंगल हम किसी को भी मेज़र कर सकते हैं बच्चों। जैसे देखिए अभी मैं ऊपर वाले एंगल को मेज़र करके दिखाता हूँ। देखिए बच्चों हम इस वाले आर्म को फिक्स रखते हैं, ये जो आर्म है ये वाला हम इसको फिक्स रखेंगे, इस वाले आर्म को, और दूसरे के हिसाब से मेज़र करेंगे। ये देखिए ये देखिए बच्चों, अब मैंने इस आर्म को फिक्स किया है यहाँ पे। देखिए, हमें इसको ज़ीरो लेना पड़ेगा तो ज़ीरो वाली ऊपर वाली लाइन है तो कोई डाउट ही नहीं होगा बच्चों हमें, है ना? अब देखिए आपकी ये जो लाइन है, ये वाली लाइन, ये देखिए, हमें इस लाइन को देखना है, क्योंकि हम ये वाला एंगल मेजर कर रहे हैं यहाँ से यहाँ तक, है ना? तो हम इस वाली रो को देखेंगे, सॉरी इस वाली लाइन को देखेंगे। ये देखिए ध्यान से बच्चों, अभी आपको ऊपर वाली लाइन से ही चलना है। ये देखिए ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, ये इधर आ गया। ये देखिए, ये आपका एंगल वन थर्टी है, ये वाला जो है, ये वाला पॉइंट है, ये हमारा वन थर्टी फाइव है, और उसके ठीक बाद ये है, तो मीन्स ये one thirty six degree angle जो है ये हमारा आ गया। तो मीन्स बच्चों हम यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं कि ये जो एंगल है हमारा, ये वन थर्टी सिक्स डिग्री है। समझ में आ रहा है बच्चों आप सभी को? तो इस तरह से आप एंगल को कहीं भी, इसी तरह से हम इसको भी मेज़र कर सकते हैं, इसको किसी भी एंगल को आप मेज़र कर सकते हैं। अब एक छोटा सा और मैं आपको कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूं बच्चों यहाँ पे कि ये जो एंगल होता है इसके आर्म्स पे डिपेंड नहीं करता कि ये कितना बड़ा है कितना छोटा है। मान लीजिए ये एक एंगल है बच्चों, ठीक है, ये देखिए ये एक एंगल है, ठीक है, और मैं इसी के बगल में एक दूसरा एंगल भी ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। तो बच्चों हमें ना इसके एंगल का छोटा या बड़ा होना इससे पता चलेगा। ये ये नहीं कि हमें अगर इसके आर्म्स जो हैं ये छोटे हैं और इसके आर्म्स जो हैं ये बड़े हैं तो हम कह दें कि ये एंगल बड़ा है। हमें कौन सा एंगल बड़ा है कौन सा एंगल छोटा है ये तो हमें मेज़र करने के बाद ही पता चलेगा बच्चों। समझ में आ रही है आप सभी को बात? अभी मैं एक और एग्जाम्पल लेके आपको ये दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए बच्चों, मैंने आपके सामने दो एंगल लिए हैं। अब ये दो एंगल मैं आपसे नॉर्मली पूछूंगा कि बताओ कौन सा एंगल छोटा है कौन सा एंगल बड़ा है। तो अगर आप लोग को समझ में नहीं आई होगी बात तो आप कह सकते हो कि ये वाला एंगल जो है ना, ये वाला एंगल बड़ा है और ये वाला एंगल जो है ये छोटा है। बट बच्चों हम ऐसे कुछ भी नहीं बता सकते जब तक हम इसका एंगल नहीं मेज़र करेंगे। अब आप ध्यान से देखिए, मैं D से इसको मेज़र कर रहा हूँ। अगेन हम वही करेंगे बच्चों, हम एक आर्म को फिक्स रखेंगे किसी को भी, मान लीजिए ये वाला रख लेता हूँ और ये पॉइंट, हम इसके हिसाब से एंगल को मेज़र करने की कोशिश करेंगे। तो ये देखिए बच्चों, मैंने D को लगा दिया है। अब आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे अगेन हमने यहाँ से इस वाले आर्म्स को एक तरीके से फिक्स किया था, तो हम जीरो इसको लेंगे तो जीरो वाली लाइन आप देख रहे हैं ऊपर से शुरू हो रहा है। अब देखिए मैं इसको मेज़र कर रहा हूँ, ये देखिए ten twenty thirty forty fifty, और ये देखिए आप, ये हमारा फिफ्टी फाइव हो गया, ये सिक्सटी फिफ्टी फाइव हो गया, ये फिफ्टी सिक्स हो गया और ये फिफ्टी सेवन डिग्री।
आप लोगों ने देखा बच्चों इस एंगल का मेजरमेंट क्या आया, 57 डिग्री। अब देखिए, अब मैं इस वाले एंगल को मेज़र करके आपको दिखाता हूँ कि इसका कितना आता है। ये देखिए बच्चों, मैंने यहाँ पर फिर दोबारा D को रख दिया है, ठीक है। अभी देखिए मैं इसका भी एंगल मेज़र करके दिखा रहा हूँ आप लोगों को, आप लोग भी देख सकते हैं यहाँ पे। देखिए अगेन ये 50, ये देखिए इस आर्म को फिक्स किया था हमने तो ये जीरो हो गया, 10 20 30 40 50, और ये देखिए यहाँ पे ये हमारा आ गया 55। ओ सॉरी बच्चों एक मिनट रुकिए, ये हमारा आ गया 55, ठीक है, ये वाला जो एंगल है ये वाला, ठीक है। उसके बाद देखिए 56 57, तो ये देखिए 57। तो आपने देखा बच्चों के लिए, देखिए ये एंगल देखने में हमें ऐसा लग रहा है कि ये छोटा है ये बड़ा है, बट ऐसा नहीं है, ये इसके आर्म्स के साइज़ पे नहीं डिपेंड करता है, ठीक है बच्चों। जैसे हम लोग होते हैं ना, मतलब हम ह्यूमंस में होता है ना बच्चों की आ, जो ग्रैंडफादर हैं या फादर हैं, कई बार क्या होता है, अभी आप लोग भी बड़े हो गए तो अपने फादर से आ, मतलब हो सकता है आप अपने फादर से भी ज़्यादा लंबे हो जाओ, और बच्चों एज तो एज रहेगी ना, है ना। ऐसे हम देख के नहीं बता सकते कौन हाइट के अकॉर्डिंग या साइज़ के अकॉर्डिंग कि कौन बड़ा है कौन छोटा है ना, ऐसा नहीं है। तो इसमें भी यही है कि हमें इसको चेक करना है पहले कि एंगल कितना बड़ा है और कितना छोटा है, ये हमें D से ही पता चलेगा, इसके आर्म्स का साइज़ देख के हम नहीं बताएंगे, ठीक है बच्चों। अब हम देखिए नेक्स्ट आगे चलते हैं और हम एक और एग्जाम्पल देखेंगे इसका अभी। इसी तरह से हम एंगल मेजर करके एक एग्जाम्पल और देखेंगे। देखिए बच्चों अभी दो एग्जाम्पल और लिया है। अब मैं आपसे पूछूंगा कौन सा एंगल बड़ा है कौन सा एंगल छोटा है, तो हो सकता है आप फिर बताओ कि ये वाला एंगल बड़ा है ये वाला एंगल छोटा है, बट बच्चों ऐसा नहीं है। आप, मैंने बताया ना आपको, हमें इसके एंगल को देखना है ना कि इसके आर्म्स को, ठीक है। आर्म्स हम देखेंगे तो इस एंगल के आर्म्स बड़े हैं, ये जो एंगल है हमारा इस एंगल के आर्म्स जो है ये बड़े हैं, बट और आ, हम इसको ऐसे बड़ा नहीं बता सकते दूसरे एंगल से, ठीक है। अब देखिए हम इसको दोबारा से D से ही मेज़र करके बताएंगे, तो मैं D को प्लेस कर रहा हूँ। ये देखिए बच्चों, जब हमने इस D को यहाँ पे प्लेस किया है तो आप देखिए कि ये जो एंगल है ये हमारा कितना आ रहा है। देखिए अगेन हमने इस आर्म्स को फिक्स रखा है तो हम इसको जीरो लेंगे और जीरो वाली लाइन ऊपर वाली है, आप देख सकते हैं। तो ये देखिए अगर हम ध्यान से देखें तो ये जो एंगल है ये ये देखिए ये हमारा एग्जैक्ट एग्जैक्ट बच्चों आप देख रहे हैं जीरो के बाद टेन, टेन के बाद एक एंगल ज़्यादा है, मीन्स ये हमारा जो है ये है इलेवन डिग्री, ठीक है। आपको क्लियर पता चल रहा है कि ये जो एंगल है ये इलेवन डिग्री है। अब इसी तरह से हम इस वाले एंगल को मेज़र करके देखते हैं। आइए, ये देखिए बच्चों, मैंने D को यहाँ पे प्लेस कर दिया है। तो अब देखेंगे हम इसमें, हमने इस आर्म को फिक्स रखा है। अगेन हम इसको जीरो लेंगे क्योंकि हम इसके रिस्पेक्ट में एंगल को मेज़र कर रहे हैं। और जीरो से अगर हम आगे चलें तो ये देखिए ten, twenty, thirty, forty, fifty, और ये देखिए ये हमारा एग्जैक्ट ये जो एंगल है बच्चों, ये एग्जैक्ट एग्जैक्ट सिक्सटी डिग्री आ रहा है। ठीक है, तो आप इसमें ध्यान से देख लीजिए कि ये जो एंगल था ये वाला, ये हमारा सिक्सटी डिग्री आया। मैं इसको हटा देता हूँ थोड़ी देर के लिए। ये देखिए ये एंगल हमारा जो आया है, ये हमारा एंगल जो है ये सिक्सटी डिग्री है, और ये वाला जो हमारा एंगल था ये हमारा इलेवन डिग्री आया था। ठीक है, तो आप इसको समझ सकते हैं कि एंगल को जो बड़ा और छोटा होना उसके आर्म्स पे डिपेंड नहीं करता है। आप कभी भी चेक करिएगा, ठीक है, आप खुद से भी एंगल ड्रॉ कर करके इस तरह से प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट देखेंगे बच्चों how to draw an angle. Angle draw करना बच्चों बहुत ही आसान है। आपको इसमें जस्ट जैसे आपने मेज़र करना सीख लिया तो उसी में समझ लीजिए आपने ड्रॉ भी करना सीख लिया है। आइए मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए बच्चों हमसे बोला जाता है कि हमें एक सिक्सटी डिग्री का एंगल ड्रॉ करना है। ओके, तो हमें सिक्सटी डिग्री का एंगल ड्रॉ करने के लिए देखिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, हम एक बिल्कुल सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। ये देखिए हमने एक सीधी लाइन ड्रॉ कर ली। अब इसमें आपको एक पॉइंट लेना पड़ेगा बच्चों, वो पॉइंट आप कहीं पे भी ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए वो पॉइंट मैं यहाँ पर एंड में भी ले सकता हूँ और वो पॉइंट मैं यहाँ पर बीच में भी कहीं पर ले सकता हूँ। इसमें कोई गलती नहीं है बच्चों, आप कहीं पर भी ले सकते हैं, जहाँ भी, जहाँ पे भी आपको एंगल ड्रॉ करना हो आप वहाँ पर वो पॉइंट ले सकते हैं। जैसे अगर मैं बीच में लूँगा, मान लीजिए यहाँ कहीं लेता हूँ, तो वो एंगल जो है वो हमारा इस तरह से ड्रॉ होगा, तो ये हमारा रिक्वायर्ड एंगल होगा। ठीक है, लेकिन अगर मान लीजिए मैं उस एंगल को मान लीजिए मैं यहाँ से नहीं ड्रॉ करना चाहता, मैं यहाँ से करना चाहता हूँ, तो उस केस में आपका जो एंगल है वो यहाँ पर आप पॉइंट जब लेंगे तो यहाँ पर बनेगा। तो वो आपके ऊपर है या फिर क्वेश्चन जैसे दिया जाता है हम उसके अकॉर्डिंग इसको बनाते हैं। तो आइए हम देखते हैं।
तो जैसे मान लीजिए मैंने पॉइंट यहाँ पर ले लिया है, ठीक है। अब देखिए, अब मुझे करना कुछ नहीं है, मैं यहाँ पे D को लाऊंगा और अगेन जो हम मेज़र करते टाइम करते थे वही यहाँ पर करेंगे। मैं इस लाइन को और इस पॉइंट को मैच करूँगा। ये देखिए, आप देख पा रहे हो मैंने इसको बिल्कुल मैच कर दिया। ये फिर वही दोबारा हमें यही ध्यान रखना है, हमें ये वाला पॉइंट देखना है और ये वाली लाइन देखनी है, ये वाली लाइन, ठीक है। आपको यही दो चीज़ें देखनी है। ये देखिए, ये देखिए बच्चों, मैंने इसको मैच कर दिया है। अब हमें इसमें यहाँ पर D के एंड में ये देखिए आपको सिक्सटी डिग्री सिक्सटी वाला पॉइंट दिख रहा होगा, ये सिक्सटी है हमारा, है ना। तो इसके आगे ये लाइन है, ये वाली लाइन है सीधी, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, आप इसके ठीक सामने जहाँ पर ये पॉइंट ख़त्म हो रहा है वहाँ पर एक पॉइंट इस तरह से लगा देंगे, ठीक है। देखिए मैंने ये पॉइंट लगा दिया। अब आपको कुछ नहीं करना है, आपको अब आपको D को हटा लेना है यहाँ से, और आपको स्केल की हेल्प से, आपको स्केल यूज़ करना होता होगा, उसकी हेल्प से सीधा इस पॉइंट को लेके और इसको यहाँ से ऐसे, एक मिनट बच्चों, ये देखिए आपको इस तरह से मिला देना है। तो ये जो है ये आपका 60 डिग्री का एंगल रेडी है बच्चों, ठीक है। अगर मान लो मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ इसमें, अगर मुझे बोला जाता है मान लीजिए कि आप 135 डिग्री का एंगल ड्रॉ करिए, तो हम फिर वही करेंगे बच्चों। यहाँ पर एक सीधी लाइन लेंगे, ये मैंने एक सीधी लाइन ले लिया है, और अगेन यहाँ पे कहीं पर एक पॉइंट ले लेंगे। सपोज मैं यहाँ पे एक पॉइंट लेता हूँ, ठीक है। अब मैं D को लाके यहाँ पे प्लेस करूँगा, लाइन को मिलाऊंगा। ये देखिए मैंने पॉइंट प्लेस किया बट लाइन अभी ठीक से नहीं मैच हो रही है, तो लाइन को भी मैं मैच कर दूंगा। ये देखिए मेरी लाइन भी मैच हो गई है और ये मैंने पॉइंट भी मैच कर दिया बच्चों, ठीक है। अब आप देखिए, आपको अब यहाँ पे फिर ये भी ध्यान रखना है कि आप किसके अकॉर्डिंग एंगल फिक्स कर रहे हो अपना, कौन से आर्म्स को आप जीरो ले रहे हो, ठीक है। तो मान लीजिए अगर मैं ये आर्म्स को ले रहा हूँ जीरो, तो हमें ऊपर वाली रो में चलना पड़ेगा, और अगर मैं उस आर्म्स को जीरो ले रहा हूँ तो नीचे वाली रो में चलेंगे। ये देखिए अगर मैं यहाँ पर जीरो ले रहा हूँ तो मुझे नीचे वाले आर्म्स पे, नीचे वाली रो में चलना पड़ेगा, इस वाले रो, ठीक है। तो आइए देखते हैं।
ये देखिए मेरे को जो एंगल बनाना है वो है 135 डिग्री का। आप देखिए ये 90 हो गया, 100 हो गया, 110 हो गया, 120, 130 और ये 140। 130 और 140 के बीच में हम ध्यान से देखेंगे तो हमारा ठीक ये वाली जो रो है हमारी, ये वाली सॉरी ये वाली जो लाइन है ये हमारा 135 है। तो हम इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर 135 के हिसाब से एक पॉइंट लगा लेंगे बच्चों, जैसे हमने ऊपर 60 में लगाया था। ये देखिए मैंने ये पॉइंट लगा लिया। अब हम क्या करेंगे, अपने D को यहाँ से हटा लेंगे और फिर दोबारा एक स्केल की मदद से हम यहाँ पर एक लाइन इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। आप देखिए यहाँ पे ध्यान देना है, आपने इसको जीरो लिखा था तो आप इधर से एंगल का नाम देंगे, मतलब एंगल का मेजरमेंट लिखेंगे one thirty five degree. अगर आपने यही काम इस तरफ से किया होता तो उस केस में देखिए मैं आपको ड्रॉ करके ही दिखा देता हूँ, कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। ये देखिए मान ली मैंने एक लाइन ले लिया और मैं जो पॉइंट फिक्स कर रहा हूँ वो यहाँ पे कर रहा हूँ। देखिए मैं यहाँ पर इसको प्लेस करता हूँ, ये देखिए मैंने इसको प्लेस कर दिया है बच्चों। अब मैं इस आर्म्स को जीरो मान के मैं यहाँ से स्टार्ट करना चाह रहा हूँ। हमारा जो जीरो डिग्री का एंगल है वो इधर रख के, तो मुझे नीचे वाले के हिसाब से लेना पड़ेगा। ध्यान दीजिए ये आ गया हमारा ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, hundred, one ten, one hundred ten, one hundred twenty, one hundred thirty और ये वन हंड्रेड फोर्टी, और इन दोनों के बीच में हमारा यहाँ पर आएगा 135। तो मैं यहाँ पर ऐसे पॉइंट लगा लूँगा और अगेन मैं क्या करूँगा बच्चों, D को हटा दूँगा और यहाँ से अपने लाइन को स्केल की हेल्प से मैच कर दूंगा। अब बच्चों फ़र्क ये देखिए, आपने ऊपर में राइट हैंड वाले को जीरो डिग्री कंसीडर किया था इसको, है ना, तो आपने इस हिसाब से लिखा था, लेकिन यहाँ पर हम इधर इसको जीरो डिग्री कंसीडर कर रहे हैं लेफ्ट हैंड पे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम इस बार 135 इस तरफ लिखेंगे, ये हमारा 135 डिग्री एंगल हो गया, ठीक है बच्चों। तो आप लोगों को समझ में आया होगा और इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त कर रहा हूँ। और अंत में मैं आपसे ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर वीडियो आपको यूज़फुल लग रहा है तो इसे लाइक ज़रूर करें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और अगर आपको लगता है कि वीडियो में किसी तरह की कोई सुधार की ज़रूरत है या आप लर्नर्स को या आप बच्चों को कुछ भी लगता हो कि सर आप हमें ऐसे नहीं या किसी और तरीके से कुछ भी या फिर आपको चीज़ें अच्छे से नहीं समझ में आ रही हैं, जो भी है, तो आप अपने कमेंट्स के माध्यम से मुझे ये सब कुछ बता सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि आप सबों की जो भी परेशानी हो, आप सबकी जो भी परेशानी रहेगी उसे आ, कोशिश करूँगा दूर करने की। तो ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.